हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा का एक एस एस I P fund, जिसमें कि आप इन्वेस्ट करके लो इन्वेस्टमेंट आपको करना है और अच्छा खासा रिटर्न आप पा सकते हैं। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी कि कौन सा फंड है, कैसा आपको इन्वेस्टमेंट करना है, क्या-क्या चीज़ें हैं इसकी और फ्यूचर और पास्ट का क्या इसका ट्रैक रिकॉर्ड है, साथ-साथ फ्यूचर में क्या होगा, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ-साथ बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी आपको मिल जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने साफ-साफ लिख रखा है कि लो इन्वेस्टमेंट और हाई रिटर्न, तो कितना क्या रिटर्न मिलेगा, कितना इन्वेस्ट करना है, वही चीज़ देखते हैं। देखिए इस फंड का जो सबसे पहले नाम हम लोग जान लेते हैं, ये है Baroda B N P Paribas mid cap direct growth. अब आपको बता दें मिड कैप का मतलब, लार्ज कैप का मतलब और स्मॉल कैप का मतलब मैं कई वीडियो में बोल चुका हूं, तो मुझे नहीं लगता अब ज़्यादा एक ही चीज़ को बताने की ज़रूरत है। फिर भी मिड कैप मतलब मीडियम साइज की जो मीडियम मार्केट कैप की जो कंपनी होती है उनमें ये इन्वेस्ट करते हैं। तो ये ना तो बहुत छोटी कंपनी है, ना बहुत अंबानी और अडानी की जो कंपनी है उस लेवल की है, और ना बहुत ही छोटी कंपनी, ये मीडियम साइज की कंपनी होती है जिनमें ये पैसे इन्वेस्ट होती है। अब चलते हैं इस फंड का ट्रैक रिकॉर्ड देख लेते हैं। देखिए इसका जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है, अभी तक इसने पाँच साल से ज़्यादा पुराना फंड है ये, तो अभी तक रेगुलर बेसिस पे इसने रिटर्न दिया है सत्रह पॉइंट एट टू परसेंट, यानी सेवनटीन पॉइंट एट टू परसेंट का इसने रिटर्न अभी तक हर साल एवरेज के तौर पे देता आ रहा है। साथ साथ इसके पाँच सालों का ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो थर्टीन पॉइंट सिक्स फोर परसेंट का दिया है, लेकिन लास्ट के तीन सालों में बहुत अच्छा रिटर्न दिया है, मतलब कि डबल हो गया। तो ये थर्टी पॉइंट एट फाइव परसेंट का रिटर्न लास्ट के तीन सालों में और लास्ट के वन ईयर में टू पॉइंट फोर जीरो परसेंट का रिटर्न दिया है। और इसका जो मिनिमम एस I P amount है कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप कितना कर सकते हैं, वो मात्र मात्र पाँच सौ रुपये से आप इसका एस I P start कर सकते हैं। तो ज़्यादा अमाउंट भी नहीं, और पाँच सौ रुपये हर इंसान पर मंथ बचा के कहीं पे इन्वेस्ट कर सकता है। तो बहुत ही मिनिमम सा अमाउंट है। और अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ देना चाहते हैं तो आप मिनिमम पाँच हज़ार का इन्वेस्टमेंट इसमें कर सकते हैं। अब कितने पैसे इस फंड में अभी तक जमा हो चुके हैं, ये सात छः सात सालों के दरमियान कितने हुए हैं उसकी बात करें तो एक हज़ार एक सौ बानवे करोड़ अभी तक जमा हो चुका है, जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि इसकी होल्डिंग्स की बात करें, नाम से ही पता है मिड कैप फंड, यानी कि मीडियम साइज की जो कंपनी होती है, मीडियम मार्केट कैप की जो कंपनी है, उसमें ये मैक्सिमम जो पैसे हैं उसी में इन्वेस्ट होते हैं। तो उन्हीं कंपनियों में से टॉप के पांच कंपनियां हैं जिसमें सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करती है, वो है Trent limited, the Federal Bank Limited, Indian Bank Limited, TVS Motor Company Limited, उसके बाद कोफोर्ज लिमिटेड। ये पांचों कंपनियां सबसे ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट किया जाता है इस फंड के द्वारा। अब देखिए यहाँ टीवीएस आपको नाम देख के लगा होगा कि हाँ चलो एक कंपनी मुझे जाना पहचाना लग रहा है, बाकी इंडियन बैंक के बारे में भी सुना होगा, लेकिन टीवीएस तो हर इंसान जानता है, टीवीएस की बाइक आती है तो हर इंसान को इसके बारे में पता होगा। अब रिटर्न कैलकुलेशन की बात करते हैं। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही दिखाया, इसका जो ओवरऑल रिटर्न था वो लगभग 18% के अकॉर्डिंग था, तो हम लोग 1% कम लेके ही चलेंगे, 17% पे इसका कैलकुलेशन करेंगे। और मिनिमम अमाउंट एसआईपी का था पाँच सौ रुपये, तो हम लोग 500 पे ही ये कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। सपोज कीजिए अगर आपने पाँच सालों के लिए पाँच पाँच सौ रुपये हर महीने जमा कर दिए इस फंड में और सत्रह परसेंट रिटर्न इसने दे दिया, तो आपका तीस हज़ार तो टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। और इस तीस हज़ार पे पाँच सालों में जो रिटर्न आपको मिलेगा वो सत्रह हज़ार चार सौ तिरपन रुपये का मिलेगा, अगर ये सेवनटीन परसेंट होता है तो। तो टोटल वैल्यू हो जाएगी forty seven thousand four hundred fifty three rupees. लेकिन आप कहेंगे कि तीस हज़ार जमा किया और मात्र सत्रह हज़ार हमें मिले, पाँच साल का टाइम हमने दे दिया, कोई मज़ा नहीं आ रहा। तो देखिए कोई भी जो एसआईपी फंड होता है, जो इन्वेस्टमेंट म्यूचुअल फंड होते हैं, इसमें अगर आप चाहते हैं कि पाँच सालों में ही मेरा पैसा दस गुना बढ़ जाए, तो वो सिर्फ आप अपने मन को बहका रहे हैं या कोई आपको धोखा दे रहा है। ऐसा कोई भी फंड नहीं है जो पाँच सालों में आपको करोड़पति बना दे कुछ ही छोटा सा अमाउंट इन्वेस्ट करके। तो दस गुना बीस गुना कभी भी पाँच सात सालों में नहीं मल्टीप्लाई होता। हाँ, ये मल्टीप्लाई तब होगा जब इसको लॉन्ग टाइम के लिए आप इन्वेस्ट करेंगे। जैसे जैसे आप इसका टाइम पीरियड बढ़ाएंगे, ये देखिएगा किस तरीके से ये मल्टीप्लाई होता जाता है। तो हमेशा शॉर्ट टर्म की ना सोच के लॉन्ग टर्म की सोचिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में नुकसान बहुत ज़्यादा है और रिटर्न की संभावनाएं बहुत कम होती है। किसी किसी रेयर केस में आपको रिटर्न मिल जाता है अच्छा खासा, लेकिन मैक्सिमम केस में ऐसा ही देखने को मिला है कि वो नुकसान का ही सामना करना पड़ता है। अब देखिए दस सालों के लिए अगर रखते हैं तो साठ हज़ार का इन्वेस्टमेंट संतानवे हज़ार आठ सौ अट्ठारह रुपये आपको रिटर्न मिलेंगे। जैसा कि यहाँ तीस हज़ार पे सत्रह मिल रहा था तो साठ हज़ार पे आपको मिलना चाहिए था चौंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, लेकिन यहाँ देखिए संतानवे हज़ार हो गया। ये क्यों हुआ? क्योंकि आपने टाइम पीरियड बढ़ा दिया। अब ये टोटल वैल्यू हो जाएगी एक लाख संतावन हज़ार आठ सौ अठारह, ठीक है। अब चलिए पंद्रह साल की बात करते हैं। पंद्रह साल में अमाउंट तो नब्बे हज़ार आपने इन्वेस्ट किया और आपको मिलेंगे रिटर्न के तौर पे तीन लाख चौबीस हज़ार चार सौ पंचानवे रुपये। टोटल वैल्यू हो जाएगी चार लाख चौदह हज़ार चार सौ पंचानवे। थोड़ा सा और टाइम देते हैं, बीस साल के लिए छोड़ते हैं इसको, तो एक लाख बीस हज़ार आपका इन्वेस्टमेंट, क्योंकि आप हर महीने पाँच पाँच सौ रुपये जमा करते आ रहे हैं, तो टोटल जो रिटर्न मिलेगा आपको एस्टिमेट रिटर्न वो आठ लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ अंठावन का मिलेगा और टोटल वैल्यू हो जाएगी इस फंड की दस लाख ग्यारह हज़ार चार सौ अंठावन, जहां आपको पाँच सालों में मुश्किल से सैंतालीस हज़ार मिला था यहाँ पे, वही चीज़ अगर आपने इसको चार फोर टाइम्स रख दिया यानी पाँच को बीस कर दिया तो यहाँ पे ये दो लाख होने चाहिए थे मैक्सिमम, लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं कि दस लाख तक पहुँच गया। अब और देखिए जो पचास लाख का मैंने आपको दिखाया है, पचास लाख कितने सालों में आप पहुँचेंगे। अगर आप इसको पच्चीस साल के लिए करते हैं तो एक लाख पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट होगा, बाईस लाख उनचास हज़ार आठ सौ छत्तीस रुपये आपको मिलेंगे रिटर्न के तौर पे। टोटल वैल्यू हो जाएगी तेईस लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ छत्तीस रुपये। पाँच साल और छोड़ दीजिए, अगर आपकी एज आज पच्चीस साल तीस साल है और आप चाहते हैं रिटायरमेंट के टाइम आपको पचास साठ लाख रुपए मिल जाए तो बहुत अच्छा फंड है और बहुत ही मिनिमम इन्वेस्टमेंट हो रहा है। पाँच सौ रुपये आपके ऐसे ही खत्म हो जाते हैं एक दिन में, कहीं आप गए कुछ खाने के लिए तो पाँच सौ रुपये यूं ही निकल जाते हैं। तो अगर मंथ में आप पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो मुझे नहीं लगता किसी प्रकार का आपका जो डेली मंथली जो शेड्यूल है पैसे का जो पूरा सिस्टम है वो कहीं पे किसी तरीके से इफेक्ट करेगा इस पाँच सौ रुपये से। तो अब देखिए एक लाख अस्सी हज़ार का इन्वेस्टमेंट होगा और चौवन लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये का आपको रिटर्न मिलेगा और टोटल वैल्यू हो जाएगी छप्पन लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये का। ठीक है, ये तो हो गई सारी कैलकुलेशन, लेकिन मैंने हर फंड में आपको कुछ अच्छी चीज़ें भी बताई है तो उस फंड से रिलेटेड कुछ गलत चीज़ें भी बताई है जिससे आप दोनों चीज़ को कंपेयर कर सके कि क्या अच्छा है क्या नुकसान है, पूरी चीज़ें। अब देखिए जो पॉजिटिव पॉइंट है इसका वो है एक्सपेंस रेशियो। आप देख सकते हैं एक्सपेंस रेशियो 0.59% ही है, जो कि जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं उनको पता होगा एक्सपेंस रेशियो कितना बड़ा रोल अदा करता है किसी भी फंड के लिए। और हमेशा टारगेट ये रहता है कि वन परसेंट से वन परसेंट से कम इन एक्सपेंस रेशियो वाले फंड में इन्वेस्ट किया जाए। उस अकॉर्डिंग 0.59% बहुत ही बेस्ट है। साथ साथ इसका एक और पॉजिटिव पॉइंट है, इसके लास्ट थ्री ईयर, फाइव ईयर और टेन ईयर में जो इसके एनुअल रिटर्न मिले हैं वो जिस कैटेगरी में ये फंड स्टैंड करता है उस कैटेगरी के एवरेज रिटर्न से हाई है। मतलब बाकी जो इसके साथ वाले फंड है उससे ये बेटर परफॉर्म किया है तीन साल और पाँच साल और दस साल में। लेकिन एक निगेटिव पॉइंट ये भी है कि लास्ट के एक साल में जो है ना ये अपने कैटेगरी से 0.36% डाउन है इसका रिटर्न। तो ये दो चीज़ें पॉजिटिव और नेगेटिव आपको मैंने बता दी। पूरी डिटेल वीडियो यहाँ पे आप देख चुके हैं। आपको ये फंड कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और कोई डाउट हो कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और इन्वेस्टमेंट करते रहें। जय हिंद।